हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर प्रगति गुप्ता और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kidney failure के पीछे क्या कारण छुपे हैं, किस कारण से kidney failure की कंडीशन तैयार हो जाती है, क्या लक्षण पाए जाते हैं इस बीमारी के अंदर। तो आइए जानते हैं इन्हीं सब चीज़ों के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे Causes के बारे में कि कारण क्या है। तो kidney failure के पीछे अगर हम बात करें तो मैक्सिमम केसेस में बढ़ता हुआ बीपी है, बढ़ते हुए शुगर वैल्यूज़ है, ये मेजर रीज़न देखने को मिलता है मैक्सिमम केसेस के अंदर। कुछ जेनेटिक कंडीशंस है जैसे पॉलीसिस्टिक kidney disease, जिसमें किडनी के ऊपर गांठें बनती चली जाती हैं और ये आपकी फैमिली में रन होने वाली बीमारी है। इसके अलावा कुछ ऑटोइम्यून बीमारियां, मतलब खुद की बॉडी की इम्यूनिटी खुद को ही नुकसान पहुंचा रही है, वहाँ पर आईजीए की डिपॉजिट्स बना रही है किडनी के ऊपर, तो आईजीए नेफ्रोपैथी की कंडीशन देखने को मिल जाती है। कुछ कंडीशंस में हमें लूपस नेफ्राइटिस भी मिलता है, ये भी एक ऑटोइम्यून बीमारी ही है। साथ के साथ आपको ड्रग्स की वजह से, मतलब कुछ ऐसी मेडिकेशंस हैं जिसके साइड इफ़ेक्ट्स की वजह से आपके किडनीज इम्पैक्ट हो सकती है, उसके अंदर आपकी क्लासिफिकेशन आती है non steroidal anti inflammatory drugs की प्लस प्रोटोन पंप इनहिबिटर्स। इसके अंदर क्या आती है, आपकी जितनी दर्द की गोलियां आप खाते हो, लॉन्ग टर्म यूज़ अगर उनका कर रहे हैं बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के, बिना डॉक्टर की एडवाइस के, ओवर द काउंटर अगर यूज़ बहुत ज़्यादा कर रहे हैं तो आपकी किडनीज पे डैमेज आ जाता है। सेकेंडली, प्रोटोन पंप इनहिबिटर्स के अंदर आपकी आती हैं जितने भी गैस की गोलियां, एसिड कम करने की गोलियां खाते रहते हैं। एक बार डॉक्टर ने लिखी थी, समझाया था कि अगर ऐसी कंडीशन हो, पेट में जलन हो, गैस बने तो ये गोली खा लेना, बट हम उसको हैबिट में ले आते हैं, ओवर द काउंटर परचेज करके जब भी ऐसा लगता है किसी को रिकमेंड भी कर देते हैं कि मुझे डॉक्टर ने लिखी थी आप भी खा लो। तो जब हम खुद ही डॉक्टर बनना स्टार्ट करते हैं, उसका जो साइड इफेक्ट है वो आपकी किडनीज़ को भुगतना पड़ता है, आपके लिवर को भुगतना पड़ता है, क्योंकि जो मेटाबॉलिज्म है आपकी मेडिकेशन का, जो भी आप दवाई खा रहे हो, पचरी है, ब्रेक डाउन हो रहा है और ब्लड के अंदर जा रहा है, वो लिवर करता है। प्लस जो फिल्ट्रेशन है, जो एक्स्ट्रा वेस्ट मटेरियल है, उसको बाहर निकालने का काम आपकी किडनीज करती है। तो इसलिए हमें इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। तो ये बेसिक कंडीशंस हमें देखने को मिलती है जिसकी वजह से किडनीज ख़राब हो सकती हैं। कुछ इन्फेक्शंस होते हैं ऐसे जिसकी वजह से भी किडनी में दिक्कत आती है, किडनी ख़राब होनी स्टार्ट होती है, पाइलोनेफ्राइटिस की कंडीशन बन जाती है, आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बना, पेशाब में कोई इन्फेक्शन बना, किडनी तक पहुंच गया और किडनीज ख़राब होनी स्टार्ट हो गई। साथ के साथ स्टोन फॉर्मेशन के साथ अगर स्टोन की वजह से कोई ऑब्स्ट्रक्शन आती है, ट्यूमर की वजह से कोई ऑब्स्ट्रक्शन आती है, किसी ग्रोथ की वजह से कोई ऑब्स्ट्रक्शन आती है, उस कंडीशन में भी आपकी किडनीज नुकसान उठाना स्टार्ट करती हैं।
अब आइए जानते हैं इनके जो लक्षण है वो क्या देखने को मिल सकते हैं। मतलब कि जब आपके पास पेशेंट आ रहा है, कुछ चीज़ें वो बताता है, कुछ चीज़ें आप सामने से देखते हैं, तो जो इसके संकेत हैं वो ये हैं कि बॉडी में आपको बहुत ज़्यादा सूजन देखने को मिल सकती है सामने से, अचानक से वज़न बहुत तेज़ी से उसका गिरता है, चला जा रहा है। आप लास्ट टाइम पेशेंट से मिले थे, पेशेंट का वेट फॉर एग्जांपल 80 केजी था, चार पाँच महीने के अंदर या दो तीन महीने के अंदर ही अगर ड्रास्टिक वेट लॉस हुआ है, दस बीस किलो कम हो गया है, तो वहाँ पर भी किडनी पे इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। अब इसके लक्षण के बारे में डिस्कस करते हैं। लक्षण जो देखने को मिलते हैं, जो कंप्लेन पेशेंट बताता है, वो अक्सर क्या होती है, मैम पेशाब के अंदर झाग बहुत ज़्यादा जा रहा है, जब भी यूरिन पास करने जाता हूँ, फ्लश करता हूँ, एकदम साबुन के पानी जैसा झाग मुझे देखने को मिलता है। तो ये कंप्लेन मैक्सिमम पेशेंट्स मेरे पास लेकर आते हैं और जब मैं उनसे पूछती हूँ कि ऐसा कब से हो रहा है, वो बताते हैं कि ऐसा बहुत पहले से हो रहा था, लेकिन अब हमने नोटिस करना स्टार्ट किया। और जब वो टेस्ट करवाते हैं, यूरिन रूटीन करवाते हैं, केएफटी करवाते हैं, तो वहाँ पर प्रॉब्लम है वो नज़र आती है। यूरिन में प्रोटीन लॉस होना स्टार्ट हो गया होता है, केएफटी में क्रिएटिनिन, यूरिया, यूरिक एसिड सब डीरेंज हो रहा होता है। तो ये Symptoms देखने को मिल जाते हैं। पेशेंट साथ में कंप्लेन करता है मुझे खाना खाने का मन नहीं करता, लॉस ऑफ एपेटाइट होना या फिर उतना मन ना करना खाना खाने का, उल्टी जैसा मन बने रहना या वॉमिटिंग हो भी जाना, ये Symptoms देगा आपको पेशेंट, बताएगा अपने आप से। तो अगर ये लक्षण किसी पेशेंट के अंदर आपको दिखाई दे रहे हैं, आपके पास आ रहे हैं या आपके फैमिली मेम्बर में भी ये लक्षण मिल रहे हैं, तो as soon as possible doctor से कंसल्ट कीजिए। कभी इनिशियली आप डॉक्टर के पास विजिट नहीं भी कर पा रहे तो प्रिकॉशनरी बेसिस यूरिन रूटीन और एक अपना किडनी फंक्शन टेस्ट ज़रूर करवाइए। यूरिन रूटीन आपका यूरिन सैंपल से हो जाता है और किडनी फंक्शन टेस्ट आपका एक ब्लड टेस्ट है, उसको ज़रूर करवाइए, क्योंकि जब किडनी की कंडीशन ख़राब हो रही होती है तो उस टाइम पे आपका हीमोग्लोबिन भी कम आएगा। कंप्लीट ब्लड काउंट करवाने के लिए भी कहा जाता है, जिसके अंदर देखा जाता है प्लेटलेट्स, हीमोग्लोबिन सब ठीक है या नहीं। तो ये सारी की सारी दिक्कतें हमें देखने को मिलती है kidney failure की कंडीशन के अंदर, chronic kidney disease के अंदर। इनिशियली जो एक्यूट किडनी इंजरी भी बनता है, कोई हमने ऐसी मेडिसिन खाई या अचानक से बीमार हुए जिसकी वजह से या कोई इन्फेक्शन की वजह से किडनी पे इम्पैक्ट आया और अचानक से आपके क्रिएटिनिन वैल्यू स्पाइक अप कर गई। तो ये सारी कंडीशंस अगर तैयार हो रही हैं तो हमें आज से ही सतर्क होना इंपॉर्टेंट है। एज सुन एज पॉसिबल अगर हम इस पे एक्शन लेते हैं तो आगे आने वाली परेशानियों से हम बचते चले जाते हैं, वो कॉम्प्लिकेशंस नहीं आती, dialysis तक नहीं जाना पड़ता, ट्रांसप्लांट के बारे में सोचना नहीं पड़ता। इनिशियली हम इस बीमारी को मैनेज कर पाते हैं, रिकवर हो सकते हैं इस बीमारी से अगर टाइमली डायग्नोसिस हो जाता है तो।
अगर कंडीशन वर्सन अप होती चले जाती है तो बहुत सी प्रिकॉशन साथ में रखनी पड़ती है। आपके डाइटरी चेंजेस हो गए, लाइफस्टाइल चेंजेस हो गए, तो वो हमें सब करने होते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको मदद करेगी समझने में, जानने में कि जो kidney failure की कंडीशन है इसके पीछे कारण क्या है, इसके क्या लक्षण होते हैं और ऐसे क्या संकेत देखने को मिलते हैं हमें हमारी किडनीज अब ठीक से काम नहीं कर पा रही। आपके कुछ सवाल हों तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। कोई भी आपको परामर्श चाहिए, इन्फॉर्मेशन चाहिए किडनी रिलेटेड या आपके symptoms रिलेटेड, तो हमारे टीम ऑफ डॉक्टर से आप बात कर सकते हैं। जल्दी ही हम आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care.